Welcome back friend, welcome for class nine. Friends, video थोड़ी सी लेट हो गई है, पर हम कंटिन्यू करेंगे। तो मैं आपको हमेशा बताता हूँ, it's hard to beat a person who never give up. हम ऐसे इंसान को कभी नहीं हरा पाते जो कभी हार नहीं मानता है। तो हमें कभी हार नहीं माननी है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा एवरीडे का एक वर्क प्लान होता है। मैं पिछली आठ वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वीडियो जाके ज़रूर देख लें, क्योंकि कोई भी काम अगर आप कंटिन्यूटी से करते हैं तो वो सक्सेसफुल ज़रूर होता है। और अगर आप किसी काम को कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं तो फिर सक्सेसफुल तो होता है, लेकिन हो सकता है उसमें समय लगे। तो ठीक है, हमने प्लान हमने बनाया है कि दस वर्ड्स पढ़ते हैं हम पर डे, दस फ्रेजेस पढ़ते हैं, एक स्टोरी पढ़ते हैं और थोड़ी बेसिक ग्रामर पढ़ते हैं। मैंने आपको कहा है इसमें स्टोरी सेक्शन और वर्ड सेक्शन सबसे इम्पोर्टेंट है। वर्ड्स के आप स्क्रीनशॉट ले लिया कीजिए, क्योंकि वर्ड्स वही लेता हूँ मैं जो स्टोरी में आए हुए होते हैं। अगर आप वर्ड्स ध्यान से पढ़ेंगे तो स्टोरी आपको पूरी समझ में आ जाएगी। और दस फ्रेजेस जो होती हैं उसे आप दिन में दो से तीन बार बोला ज़रूर करिए, इससे आपको बहुत प्रॉफिट मिलेगा। और बेसिक ग्रामर हम पढ़ते हैं, बेसिक ग्रामर पे हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ग्रामर मोस्टली यूज़ नहीं होती है जब हम बोलते हैं इंग्लिश। तो वर्ड्स पढ़ते हैं हम, चलिए शुरू करते हैं। वॉर्म्स का मतलब होता है कीड़े। याम मतलब रतालू, एक प्रकार की सब्जी होती है, यतालू, रतालू। और चीप्स का मतलब है प्याज, ओनियन भी होता है लेकिन प्याज भी है और चीप्स भी है। मस्टर्ड का मतलब होता है सरसों, आपने देखा होगा सरसों के खेत। चलिए आगे बढ़ते हैं। यमी का मतलब होता है स्वादिष्ट, कोई भी फूड अगर अच्छा बना हुआ है तो हम कहेंगे यमी। डिके का मतलब होता है छः। स्टेम का मतलब होता है तना। कंपोस्ट का मतलब होता है खाद। सॉइल मतलब मिट्टी। टनल्स माने सुरंग। रूट्स माने जड़ें। फर्टाइल का मतलब उपजाऊ। तो ये कहानी में ये वर्ड ज़रूर आएंगे। मैं आपको ये कहानी है Bobo the Bobo and the worms. असल में यहाँ पर एक बच्ची होती है, वो अपनी ग्रैंड माँ के घर जाती है। वहाँ पे जिस जनजाति में वो रहती है वहाँ ग्रैंड माँ को अप्यूज़ा बोलते हैं। तो इसमें एक अप्यूज़ा वर्ड आएगा, वो आपको ध्यान से सुनना है। तो वो अपनी दादी घर जाती है, वहाँ पर उनका एक गार्डन होता है छोटा सा, उस पर उन्होंने रतालू उगाए होते हैं, सोयाबीन उगाई होती है और ये सब उसने उन्होंने उगाए होते हैं। तो वहाँ जाती है तो देखती है कि पत्तों में छेद हैं, स्टार होल्स बने हुए हैं। तो बड़ी खुश होती है कि माँ देखो, ग्रैंड माँ देखिए कितने सुंदर छेद मतलब वो बनाए हैं, होल्स बनाए हैं इसमें। तो वो कहती हैं कि बेटा ये सुंदर तो हैं, लेकिन असल में बात ये है ये कीड़ों ने ख़राब कर दिए हैं और अगर ऐसा ही होता रहा तो इस बार हमें स्वादिष्ट बीन्स खाने को नहीं मिलेंगी। तो वो कहती है अच्छा तो फिर कीड़ों का कुछ उपचार करना पड़ेगा। तो वो एक बाल्टी ला के आती है, सारे कीड़े पकड़ लेती है।
लेकिन ग्रैंड माँ उसे बताती हैं केवल ग्रीन कैटरपिलर जो होता है वही फसल के लिए नुकसानदायक है, जो हरा कीड़ा है और जो पत्तों पर रहता है, पत्तों को खाता है। बाकी कुछ कीड़े किसान के मित्र भी होते हैं। वो क्या करते हैं, ज़मीन के अंदर चले जाते हैं, ज़मीन को खुरदुरा बनाते हैं और छोटी छोटी टनल्स का निर्माण कर देते हैं, जिससे वहाँ पर पानी और एयर बड़े आराम से चला जाए। तो इसीलिए वो हमारे लिए लाभकारी ही हैं। तो आप देखिए, अब आपको स्टोरी को इंग्लिश में ही सुनना है, आपको उसे हिंदी में ट्रांसलेट करने की कोशिश नहीं करनी है। धीमे धीमे आपको पूरी स्टोरी ठीक समझ में आने लगेगी, आप चिंता मत करिए। चलिए शुरू करते हैं। Vovo loves visiting Apusa. Apusa grow beans, yam, chives, perilla, mustard, chilies, cherry, tomatoes in her garden. Apusa, look, star hole, says Bubu. There is a star hole. Oh, Bubu, I have been trying to stop the worms and insects from making holes. Apusa says, what aren't, what are not they? These shapes lovely, Bubu asks. We want, we would not have any yummy beans this summer if we let the worms and insect eat the plants, Apusa tells her. Then we must save the beans, says Bubu. She has a plan. Apusa caught. Apusa, I caught all the worms in the garden. Thin ones, fat ones, and wriggly ones. You don't have to worry about the beans plant anymore, says Bubu. Thank you, my little gardener. Let's take our hard-working friends back to the garden, says Apusa. Friends, I thought worms were bad for plants, says Bubu. Not all the worms are bad, Bubu. I only wanted to remove the green caterpillar that chews the leaves and the stems of the vegetable, says Apusa. Okay, Apusa, let's take the earthworms back to the garden. Vermicomposting is a way of composting using earthworm. In a garden, organic matter naturally breaks down with time, but earthworms help to decompose it faster. They burrow into the soil and their tunnels help air and water reach the roots. Worms eat up and decaying organic matter and then poop it out of their system. The poop is called casting and makes the soil rich and fertile. ठीक है, अब मुझे लगता है आपको स्टोरी समझ में आ गई। फिर भी हम एक बार देखेंगे स्टोरी को कि आखिर इस स्टोरी में क्या है। इसमें कि ये लड़की है, अपनी दादी के गार्डन में गई है, उन्होंने कई चीज़ें उगा रखी थी यहाँ और ये सब मैंने आपको पीछे वर्ड्स बताए हैं।
वो कहती है देखो कितना सुंदर स्टार होल है। वो कहती हैं मैं तो बहुत कोशिश कर रही हूँ कि ये होल्स ना बने, बट कितने सुंदर हैं ये। तो वो बताती हैं अगर ये लगातार बनते रहे तो हम लोग अच्छी बीन्स नहीं खा पाएँगे। तो सोचती है कुछ तो करना पड़ेगा। उसके बाद एक प्लान आता है, सारे कीड़ों को बाल्टी में पकड़ लाती है। लेकिन उसकी ग्रैंड मदर बताती हैं कि केंचुए और ये सब अर्थवॉर्म्स ये हमारे किसानों के मित्र होते हैं, इसी के कारण खेती आसानी से हो पाती है। वो कहती है फ्रेंड्स कैसे? तो वो कहते हैं कि वो क्या करते हैं, उन्हें केवल प्रॉब्लम है ग्रीन कैटरपिलर से, वही केवल पत्तों को खाता है, बाकी सारे किसान के फ्रेंड हैं। तो फिर वो कहती है ठीक है पूजा, अगर ऐसी बात है तो हम इसको वापस ग्राउंड में छोड़ आते हैं। तो इसमें वर्मी कंपोस्टिंग के बारे में बताया गया है। एक्चुअली वर्मी कंपोस्टिंग एक प्रकार की किसान की एक, किसानी करने का एक टाइप है जिसमें हम केचुओं का इन सब का यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे पेड़ के जो बेकार के पत्ते वगैरह होते हैं उसे ये खा लेते हैं। खाने के बाद जो अपशिष्ट पदार्थ अपने शरीर से बाहर निकालते हैं वो किसान वो ज़मीन को बहुत ही फर्टाइल बनाता है। दूसरी चीज़, ये ज़मीन के अंदर छोटे-छोटे टनल्स बनाकर तैयार कर देते हैं और उन टनल्स की वजह से पानी और हवा बड़ी आसानी से उसके अंदर चली जाती है। तो इसीलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो फ्रेजेस हम पढ़ते हैं। Thank you so much for the birthday money. मुझे पैसा देने के लिए, मुझे, अ, मुझे ये गिफ्ट तो के तौर पर जो आपने रुपए दिया है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for driving me home. मुझे घर पहुंचाने के लिए धन्यवाद। I really appreciate your help. मुझे आपकी सहायता बहुत पसंद आई। Thank you so much for cooking dinner. I really appreciate it. अगला है थैंक यू सो मच आप बोल सकते हैं। Excuse me sir, you dropped your wallet. कभी भी आपको इंसान अपना पर्स छोड़ जाए तो आप बोल सकते हैं thank you so much sir, you drop your wallet. या फिर sorry excuse me sir, you drop your wallet. Thank you अगर बोल देंगे तो सोचेगा कि ये पर्स लेना चाहता है, तो sorry excuse me, do you do you know what time is. अगर आपको किसी से टाइम पूछना होता है तो आप ये शब्द यूज़ करेंगे। I am sorry for being so late, मैं मुझे देर हो गई इसके लिए सॉरी। ग्रामर में मैंने आपको प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का नेगेटिव पार्ट तक पढ़ा दिया था। आज हम इंट्रोगेटिव देखते हैं। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए सबसे पहले हमें फॉर्मूला देखना होगा। इसी फॉर्मूले के हिसाब से हमें चलना है। अगर हम इस फॉर्मूले से हटेंगे तो हम सेंटेंस कभी नहीं बना पाएँगे, इसीलिए हमें ये फॉर्मूला बहुत ध्यान से देखना है। क्या वह आज भी क्रिकेट खेल रहा है? Is he playing cricket even today? तो यहाँ पर क्या पहले आया है, इसीलिए सबसे पहले हम ये देखेंगे। इसमें इज आर एम में से हमें एक लगाना पड़ता है, तो ही सी इट के संग लगेगा इज. आप हमेशा याद रखें, ही शी इट के संग और नाम के साथ हमेशा इज लगेगा। यू के संग हमेशा आर लगेगा और आई के संग एम लगेगा और बाकी ज़्यादातर के संग आर लगता है। तो क्या वह आज भी क्रिकेट खेल रहा है? Is he playing cricket even today?
तो यहाँ पे इज़ क्यों आया? सबसे पहले हमने इज़ लगाया, उसके बाद हमने सब्जेक्ट लगाया, सब्जेक्ट के बाद हमने वर्ब लगाई, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाई और फिर इस तरीके से हमने बनाया। क्या तुम अब दिल्ली जा रहे हो? Are you going to Delhi now? क्या ये सब लोग फिल्म देख रहे हैं? Are these all peoples watching film? क्या तुम ताजमहल देखने जा रहे हो? Are you going to see the Taj Mahal? क्या गाँव में बरसात हो रही है? Is it raining in the village? Are these children waiting for food? Are you talking to anyone? Is she flying the kite on the roof? Are those boys studying in the room? अब क्या तुम्हारे पिताजी ऑफिस जा रहे हैं? अब देखिए यहाँ पर क्या तुम्हारे पिताजी ऑफिस जा रहे हैं, सबसे पहले हमने आर लगाया क्योंकि यहाँ पे योर लगा हुआ है, तो आर योर फादर, फिर हमें लगानी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, तो हमने गोइंग लगा दिया टू ऑफिस नाउ. बाकी एटसेट्रा जितना भी होता है वो सब हम बाद में लगाते हैं। तो हो सकता है आपको कुछ चीज़ें समझ में आई हो, कुछ चीज़ें समझ में ना आई हो, लेकिन आप कंटिन्यू रहें तो आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी और एक बार चीज़ें समझ में आने लगी तो इंग्लिश आप बड़े आराम से बोल पाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया करे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, इससे मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.